Hello friends, स्वागत है आपका इस नए धमागेदार वीडियो में ये वीडियो आपके reasoning के classification को और भी बहतर तथा आपके concept को और भी clear कर देगा और ये सारे question SSC के previous year question यानि के previous year exam से related question है like CGL, CHSL, NTPC जितने भी SSC के exam से उनके previous year से ये questions लिए गया है जिसमें से 3 क्या होते हैं लगबग similar होते हैं कोई न कोई उनमे similarity पाई जाती है और एक जो होता है odd होता है यानि कि विसम होता है उसे हमें चुनना होता है तो देखे इस question में देखते हैं तो देखे यहाँ पर 17, 19, 13 और 21 दिया हुआ है तो इसमें से कौन सा ऐसा है जो बिल्कुल ही similar होंगे और एक क्या होगा वो बिल्कुल ही different होगा तो क्या ऐसा है कौन सा ऐसा option हो जो बिल्कुल सही है तो देखिए यहां पर 17 और 19 क्या है आप 17 देखेंगे तो क्या है यह अभाज्य संख्या यह भी 19 क्या है अभाज्य संख्या है तेरह भी अभाज्य संख्या है तो इसी सब से क्या होगा डी डी सही होगा क्यों क्यों क्योंकि देखिए तीन से भी कटेगा और साथ से भी कट ज होंगे जो क्या होंगे कहीं न कहीं उन में similarity होगा और चौथा क्या होगा वो बिल्कुली different होगा तो आप वाइड के अधार पे हम देखते हैं तो देखिए क्या है option question number 2 दिया हुआ क्या दिया हुआ कि nitrogen iron oxygen और fluorine तो इन चारों में से कौन सा odd one है तो आप बताइए इसको pause करके और सही उतर होगा वो क्या होगा option number B होगा क्यों क्योंकि देखिए यह nitrogen oxygen और fluorine यह सभी क्या है room temperature पर क्या होते हैं यह क्या है सभी एक gas है लेकिन iron क्या है वो gas नहीं है इसलिए option B क्या है सही है और यह क्या है ntpc का सवाल है sse ntpc में जो आया था इसलिए नमबर 3 देखते हैं क्या दिया हुआ ears, eyes, nose और throat यह बहुत ही simple है जो कि CGL 2019 में पूछ चुका है question तो आप इसको बताइए क्या होगा बिल्कुल सही सोचा आपने तो इसका जो option होगा वो option number D सही होगा क्यों क्योंकि यह सारे के सारे क्या है sense organ है जैसे ears हो गया, eyes हो गया, nose हो गया यह सारे के सारे sense organ है जबकि throat क्या है यह एक गला है जो कि हमारा क्या है body part है इसलिए option number D क्या है बिल्कुल सही होगा नमर फोर देखते हैं क्या दिया हो आपसन ए बियर, स्पैरो, पीजन और आउल इन चारों में से कौन और वन है इसे चोज करना है तो बताईए क्या होगा वीडियो पॉस कर लिजा आप थोड़ी देख सोच लिजे फिर बताईए तो देखिए इसका जो सही उत्तर है वो क्या होगा बियर होगा क्यों क्योंकि ये सारे के सारे ये तीनों देखिए ये तीनों क्या है चिडिया है पीजन भी चिडिया होता आउल भी चिडिया होता और इस पैरो भी ये सब क्या है डिफरेंट टाइप आप बर्ड है लेकिन जो बियर है वो क्या है एक एनिमल है इसलिए यह क्या होगा, यह odd one है, और यही answer क्या होगा, सही होगा, question number five देखते हैं, यहाँ पर दिया हुआ, taunt, snub, regards और abuse, देखें यह CGL 2021 का question है, बहुत important है, आप चाहे तो वीडियो पॉस्ट करके इससे solve कर सकते हैं, आप इसका उत्तर देख सकते हैं, तो देखें, taunt, snub, regard और abuse, तो इन चारों में से कौन सा सही है, बिल्कुल, इसका जो सही उत्तर है, वो क्या होगा, regard होगा, क्यों, क्योंकि यह तीनों, देखें, taunt क्या होते है, जब हम किसी को taunt मारते हैं, ताना, या फिर snub, ये सारे के सारे ये जो तीनों वर्ड है, वो क्या है, किसी के disrespect, यानि कि इगाली, या फिर उसकी disrespect कर रहे होते हैं, लेकिन regard क्या होता है, वो respecting word है, जैसे कि इसलिए ये क्या है, सही उत्तर है, नमर 6 देखते हैं, क्या दिया हुआ है, रेडिस, इस्पाइनेक, कैरट और पोटाइटो, तो इन चारों में से क्या option सही होगा, देखिए, तो इसमें क क्या सही होना चाहिए आपके हिसाब से, इस्पाइनेक होना चाहिए, इस्पाइनेक मतलब क्या होता है, पालक होता है, ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे root vegetables है, यानि कि ये जड़ में पाये जाते हैं, ये vegetables पालक क्या है, पालक उपर हिस्सा होता है, इसलिए ये क्या है यह सही उत्तर होगा पर देखने में यह कोशन तो बहुत ही इजी लगा होगा में भी आपको लेकिन यह सीजियल सीजियल 2000 यह किसका कोशन है सेवन देखते हैं कि क्या दिया हुआ वाल सिलिंग फ्लोर और फैन दिया हुआ तो इसमें से क्या सही उतर होगा तो देखिए इसमें से जो सही उतर होगा वो क्या होगा वो फैन होगा क्यों वाल, सिलिंग और फ्लोर ये सारे सारे क्या है रूम के एक हिस्से हैं जैसे कि वाल हो गया, सिलिंग हो गया, फ्लोर हो गया तो ये room के एक हिस्से हैं, लेकिन fan क्या है, ये room का हिस्सा नहीं है, पर 8 देखते हैं, क्या दिया हुआ है, heart, lungs, nose और liver, तो इन चारों में से क्या सही उतर होगा, तो इसका जो सही उतर है, वो होगा क्या, तो बिल्कुल nose होगा, क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे देखे, ये त criminal, killer, required और thief दिया हुआ है, तो इसमें से क्या सही उतर होगा, इसका जो सही उतर होगा, वो क्या होगा, criminal होगा, नमबर A, criminal क्यों सही होगा, क्योंकि ये देखे, killer, required और thief, ये तीनों क्या है, अपराद कही, अलग-अलग प्रकार है, लेकिन ये क्या है, ये समूचा एक नाम दिया गया है, criminal, इसलिए, option number A क्या होगा, बिल्कुल सही होगा, question number 10 देखते हैं, क्या दिया होगा, option A, sneaker, hook, walk, और road, तो इन चारों में से क्या सही होगा, तो इन चारों में से जो सही उतर होगा, walk होगा, क्यों, क्योंकि ये तीनों के तीनों जो है, वो अलग-अलग sound के प्रकार हैं, जैसे कि, hoop, hoop मतलब खुसो के जो चिलाना होता है, इस तरीके से, sneaker क्या होता है, कि जैसे कि हम किसी को बोलते हैं, कि जा, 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 तुझे हम देख लेंगे, और एक अलग सी smile होती है, थोड़ा सा, और उसमें धूर्तता होता है, तो वो क्या होता है, तो वो क जानते हैं, क्या है, दाहरना होता है, तो ये तीनों sound के अलग-अलग प्रकार है, जबकि क्या है, वो बिल्कुली अलग हो जाता है, चलना, यानि कि टहलना, इसलिए, option number C सही है, question 11 क्या है, chalk, book, pen, और marker, तो इन में से क्या सही हुतर होगा, ये बिल्कुल असान है, और आप पर लिखे जाने वाले हैं, लेकिन ये क्या है, book, book है, तो बिल्कुल ही odd one हो जाता है, बिल्कुल 12 देखते हैं, देखे, question 12 क्या दिया हुआ है, अफरिका, इंडिया, अस्ट्रेलिया और योरोप दिया हुआ हुआ है, तो इन चारों में से क्या सही होगा, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो इंडिया होगा क्यों इंडिया क्यों होगा क्योंकि ये देखिए तीनों क्या है महादीप के नेम है जैसे कि अफरीका अंटार्टिका नौर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका ये सब क्या है महादीप के नेम है और ये योरोप ये भी क्या है ये सब के सब महाद उतर होगा वो होगा माइल क्यों क्यों कि यह देखिए यह सब क्या है मेजर्मेंट यानि कि मीटर प्रडाली है मैट्रिक्स मेजर्मेंट है मीटर प्रडाली है इसलिए तीनों के तीनों क्या है यह सेम होंगे लेकिन यह माइल क्या है बिल्कुली और वन हो जाता है अब देख बिल्कुल odd one हो जाता है, question 15 देखते हैं क्या दिया हुआ, forward, index, preface और edition दिया हुआ है, तो इन चारों में से सही उतर क्या होगा, तो option number D साहिए होगा, क्यों? देखे forward क्या होता है, प्रस्तावना होता है, यानि कि किसी book के पहले आप देखेंगे, प्रस्तावना लिख्फा होता है, index यानि कि सूची बनी होती है और preface भी होता है लेकिन addition क्या होता है वो पूरा book का क्या हो जाता है एक version हो जाता है तो एक book का अलग-अलग version जैसे कि यह third edition है fourth edition है तो यह सब क्या है अलग-अलग edition के कारण यह क्या है option number D क्या होगा odd one हो जाएगा question number 16 देखते हैं क्या दिया हुआ है कि rockets, planets, galaxies और stars दिया हुआ है तो इन चारों में से क्या odd one होगा तो आप बताइए वीडियो पॉस करके आप देख सकते हैं तो इसका जो सही उतर होगा वो rockets होगा क्यों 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 यह देखिए यह तीनों की तीनों क्या है नेचुरल्स होते हैं लेकिन rockets क्या है, man-made है इसलिए option number A सही होगा तो यह अभी तक जितने भी आपने question देखा वो सारे के सारे SSC previous years related थे इसमें NTPC, CHSL, CGL और सभी के लिए questions थे, वहाँ से उठाए गए यह questions तो बहुत ही important है और उमिद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो इसी तरह के और भी हम questions लाते रहेंगे, और भी बहतरीन questions लाते रहेंगे आपके exams के लिए इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सकाइब ज़रूर कर लें इसी तरह के न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए तो मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाए